शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो डियर स्टूडेंट्स आपके पास सिक्स्थ जैसे कि क्वेश्चन पे जो क्वेश्चन के जो आप टेक्सचुअल क्वेश्चन जो है आपके मैप्स चैप्टर के तो कल मैंने आपको कुछ क्वेश्चंस के जो है इनको एलाबोरेट किया था। आज भी मैं बाकी क्वेश्चंस को आपके सामने एलाबोरेट करूँगा। तो कल हमने क्वेश्चन सी तक इसको एलाबोरेट किया था। अब क्वेश्चन डी की तरफ आते हैं। तो क्वेश्चन डी का जो क्वेश्चन ये आंसर है, a map is a representation or a drawing on the earth's surface on a part of it drawn on a flat surface according to a scale. It is possible to flatten a round surface, round shape and scale it. Therefore, maps are more helpful than a globe. देखिए सवाल ये है कि जो मैप और ग्लोब में तो मैप्स और ग्लोब ग्लोब के मुकाबले में मैप जो है ये क्यों कर ज़्यादा इम्पॉर्टेंट, ज़्यादा फ़ायदेमंद है हमारे लिए। तो इसका आंसर यही है कि चूँकि जो मैप है ये एक रिप्रेजेंटेशन है, एक ज़मीन पर किसी हिस्से का एक रिप्रेजेंटेशन है ऑन the papers. लेकिन यहाँ पर ग्लोब जो है ये एक मॉडल ऑफ अर्थ है और ग्लोब को हम ये क्यों समझिए को फ्लैटन नहीं कर सकते, फ्लैटन नहीं कर सकते हम हम इसको प्लेन नहीं बना सकते हैं मैप की तरफ, ठीक है। हाँ, कुछ एक तरीके हैं, इनको हम कहते हैं मैप प्रोजेक्शन, तो वो अलग एक टॉपिक है। लेकिन फ़िलहाल मैं आपको बताऊं कि हमारे लिए हम हम हमारे लिए छोटे क्लासों के लिए आप तो एट्थ नाइन्थ टेंथ स्टैंडर्ड की बात करें तो इनके लिए यही बेहतर है कि इनको मैप से ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा एज़ कम्पेयर टू ग्लोब, ठीक है। तो उसके बाद है <clears throat> map में और एक प्लान में क्या फ़र्क है, तो आप खुद ही अंदाज़ा करें। A map is a representation or a drawing of the Earth's surface or a part of it drawn on flat surface according to a scale. Map में एक चीज़ें होती हैं, कुछ बुनियादी चीज़ें होती हैं, स्केल होते हैं, डायरेक्शन होते हैं, बाकी बाकी चीज़ें होते हैं।
Whereas a plan gives an confined information about a certain small area, a plan is a drawing of a small area on a large scale. हाँ, एक स्मॉल एरिया को हम लार्ज स्केल पर दिखाते हैं। मैंने कि आपको दिखाएँगे एक मकान का कमरा जो है ये आप प्लान बनाएँगे दस one one inch by one inch बनाएँगे या पाँच मीटर बाई पाँच मीटर बनाएँगे या कितना बनाएँगे आप। तो ये जो है इसको हम कहते हैं प्लान। इसमें कोई स्केल के नहीं होती है। और इसके और इसमें एक और बात बताएँ, इसमें ये ये एक लार्ज लार्ज यूँ कहेंगे लार्ज एरिया को दिखाता है, यानी कि ठीक है, एक मकान का कमरा आप ये पर जूम करते हैं, जैसे हम कोई शक्ल को जूम करते हैं, जितना जूम करेंगे उतना ही आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलेगी, ठीक है, स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन मिलेगी उस चीज़ के मतलब जितना आप जूम इन करेंगे तो इसके टोटल के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी, ठीक है, यही फ़र्क है इन दोनों के। उसके बाद है एफ जो है इसमें लिखा हुआ है, तो सवाल कहाँ है जो आपकी किताब पर है, क्योंकि मेरे पास इस वक्त बुक नहीं है तो मैं आपको ऐसे ही बता सका हूँ कि large scale maps give us detailed information as compare to small scale map. Small scale map ज़्यादा रिप्रेजेंट एरिया को रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन यूँ समझिए लार्ज स्केल मैप जो है इसको हम जैसे हम किसी शक्ल को जूम करते हैं ऐसे ही, ठीक है, ये किसी सम स्पेसिफिक छोटे एरिया के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देती हैं, ठीक है, और स्मॉल स्केल मैप ज़्यादा एरिया कवर करते हैं लेकिन कम इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो उसके बाद क्वेश्चन नंबर जी जो है इसमें आते हैं सिंबल रिप्रेजेंट रोड्स, ठीक है, सिंबल इसमें होते हैं। मिसाल के तौर पर एक मैप में होते हैं सिंबल, इनमें रोड्स के लिए क्या सिंबल हैं, bridges, towns, trees, railway lines etcetera, दो सर्टन लेटर्स, ठीक है, shades, colours, pictures and lines. In this way symbols are a convenient means of reading a map. जैसे आपको मैप के अंदर है कहीं पर रोड है, इस रोड के लिए एक लाइन दी हुई है, रेलवे ट्रैक है इसके लिए अलग लाइन दी हुई है, ब्रिज है उसके लिए कोई अलग तरीका बनाया गया है, ठीक है, पानी दिखाना है तो एक शेड करते हैं ब्लू शेड, इस तरह से बाकी बाकी चीज़ें भी। तो इन चीज़ों को हमें, इन चीज़ों को यूँ समझिए मैप को पढ़ने में, मैप को अंडरस्टैंड करने में ये हमें मदद करती है, ठीक है, इसलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो उसके बाद टिक एंड क्रॉस क्वेश्चन हैं, तो लास्ट पर मैं आपको बताऊं तो पहला जो है इसमें थीमेटिक मैप्स आता है, करेक्ट आंसर। दूसरा में वाटर बॉडीज़, तीसरे में to find the main direction, north जो है इसका मकसद ही होता है कि मेन डायरेक्शन, तो और लास्ट पर जो है फॉर ए मैप, ठीक है। तो ये पूरे के पूरे क्वेश्चन जो है आपके सामने मैंने आपको एलाबोरेट किए। मुझे पूरा यकीन है कि आपको इसको अंडरस्टैंड करने में कोई दिक्कत नहीं होगी और आप अच्छी तरह से इनको अपनी कॉपी पे लिखोगे और अंडरस्टैंड और याद भी करोगे, ठीक है। बस आज के लिए इतना ही। Thank you very much.